नमस्कार, मैं हूं मयूरी, आप देख रहे हैं prime tv. सूबे के मुखिया yogi adityanath आज gorakhpur के दो दिवसीय दौरे पर रहेंगे। इस दौरान CM Yogi Veer Bahadur Singh sports college परिसर में करोड़ों रुपए की लागत से घोड़धोइया नाला एवं रामगढ़ ताल के जीर्णोद्धार के साथ नाले के इंटरसेप्शन, डायवर्जन व ट्रीटमेंट के निर्माण में संबंधित परियोजना का शिलान्यास करेंगे। साथ ही करोड़ों की लागत वाली gorakhpur सीवरेज योजना भी पार्ट टू की आधारशिला रखेंगे। इसके अलावा छियानवे करोड़ पचास लाख रुपए की लागत वाले जेल बाईपास फोर लेन पर चौराहे पर फ्लाईओवर और आयुष विश्वविद्यालय के लिए महत्वपूर्ण भटहट में बास स्थान मार्ग के फोर लेन में चौड़ीकरण व शिलान्यास करेंगे। वहीं सीएम योगी अट्ठाईस नवंबर को सुबह दस बजे चंपा देवी पार्क मैदान में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के समारोह में नव दंपत्ति को आशीर्वाद देंगे। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता हिमांशु हमसे जुड़ेंगे। हिमांशु, सीएम योगी दो दिवसीय दौरे पर gorakhpur रहेंगे, क्या कुछ कार्यक्रम होंगे, क्या कुछ अपडेट है इसको लेकर?
बिल्कुल बता दें कि दो दिवसीय दौरे पे सीएम yogi adityanath आ रहे हैं, चूंकि उनका गृह जनपद है, ऐसे में और यहाँ आना उनका प्रमुखता होती है और जब भी आते हैं कुछ ना कुछ gorakhpur की जनता को सौगात देके ही जाते हैं।
जी
ऐसे में इसकी विकास की बात करें तो विकास की कई योजनाएं yogi adityanath ने यहाँ पे लोकार्पण और शुभारंभ भी की है। इस बार फिर आ रहे हैं तो एक हजार आठ सौ इक्कीस करोड़ की योजनाओं का जो है सौगात दे रहे हैं। हालांकि सीएम yogi adityanath की बात करें तो सूबे के मुखिया हैं, जहां भी जाते हैं उस जिले को कोई ना कोई सौगात जरूर देते हैं। तो ऐसे में बता दें कि gorakhpur को एक हजार आठ सौ इक्कीस करोड़ की सौगात दी जा रही है। इसमें चाहे आप जल जमाव की समस्या की बात कर लें कि उससे निजात देने के लिए गोड़धैया नाले का जो है उस पर लागत की जा रही है, लगाया जा रहा है पैसा।
जी
इसके अलावा आप बात कर दें सीवर योजना की, जिससे कि पूरी तरह से जो है यहाँ पे जल जमाव को रोका जाए और सफाई की व्यवस्था रखी जाए, तो सीवर योजना की भी पार्ट सिक्स की बात किया जाए तो उसका भी योजना में लागत लगा रहा है और उस पर भी पूरी तरह से अपडेट लिया है सीएम योगी आदित्यनाथ ने। उसकी रूपरेखा अधिकारियों ने तैयार कर ली है कि किस तरीके से कार्य होना है। इसके अलावा बताया खजांची चौराहे पे एक फोर लेंथ जो है बाईपास पुल बनना है, तो ऐसे में उसके लिए भी जो है छियानवे करोड़ रुपए के आसपास की लागत जो है सीएम yogi adityanath सौगात में दे रहे हैं।
जी
इस, इस बार स्पोर्ट्स कॉलेज में आज चार बजे पहुंच जाएंगे सीएम yogi adityanath और वहां से इन योजनाओं का जो है शुभारंभ करेंगे।
जी हिमांशु, सीएम योगी के साथ कौन कौन लोग मौजूद रहेंगे और क्या कुछ तैयारियां की गई हैं?
जी बिल्कुल, सीएम yogi adityanath साहब मयूरी बता दें कि नगर विधायक और जितने भी यहाँ के विधायक, नगर सांसद और माफ कीजिएगा नगर सांसद जो है रवि किशन और उनके अलावा जितने भी यहाँ के विधायक हैं सभी विधायक यहाँ मौजूद रहेंगे।
जी
साथ में राज्यसभा सांसद राधा कृष्ण रामा आर एम डी अग्रवाल भी यहाँ पे मौजूद रहेंगे।
जी हिमांशु, सुरक्षा के क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं और सीएम योगी कब तक gorakhpur में रुकेंगे?
जी, आज सीएम योगी आदित्यनाथ का दो दिवसीय दौरा है, तो ऐसे में चार बजे cm yogi adityanath gorakhpur पहुंच जाएंगे। इसके साथ ही बता दें मयूरी की कल उनको जो है चंपा देवी पार्क में एक सामूहिक विवाह योजना में भी शामिल होना है।
जी
वहां पे सामूहिक विवाह में सीएम योगी आदित्यनाथ पहुंचेंगे। वहां पे नौ दंपतियों को जो है शुभ आशीष देंगे और उनको जो है नया जीवन जीने के लिए जो है कुछ सामान भी दिया जाएगा।
जी धन्यवाद हिमांशु तमाम जानकारियों के लिए। राजधानी लखनऊ में सीतापुर रोड स्थित नवीन गल्ला मंडी में देर रात भीषण आग लग गई। आग की तपिश से कई आढ़त में रखे गैस सिलेंडर ताबड़तोड़ धमाकों के साथ फटे। वहीं घटना में अफरा तफरी मच गई। आक्रोशित व्यापारियों ने दमकल की गाड़ियां देर रात पहुंचने का आरोप लगाकर हंगामा किया। इसके साथ ही कानपुर में भी बाबूपुरवा में देर शाम हलवाई की दुकान में सिलेंडर का पाइप निकलने से आग लग गई। देखते ही देखते आग ने बगल की कपड़ों की दुकान को चपेट में ले लिया। आग भड़कता देख आनन फानन में दुकानदारों ने बाल्टियों और पाइप से पानी देकर आग बुझाना शुरू किया। वहीं पर कंट्रोल रूम के माध्यम से फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई, लेकिन तंग गली होने के कारण फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर नहीं पहुंची। फिलहाल फायर ब्रिगेड के जवानों ने लोगों के साथ मिलकर आग बुझाने में सफलता हासिल की। आपको बता दें कि बुलंदशहर में भी आग ने विकराल रूप धारण किया। सिकंदराबाद औद्योगिक क्षेत्र चार नंबर कट के पास सपना स्लीप लाइट कंपनी के गद्दे की फैक्ट्री में भीषण आग लग गई, जिसकी चपेट में दूसरी कंपनी भी आ गई। ये तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां आग ने विकराल रूप धरा हुआ है। पहली तस्वीर बुलंदशहर से है, वहीं दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कानपुर से है, वहीं तीसरी तस्वीर लखनऊ से है। देख सकते हैं आग का विकराल रूप देखने को मिल रहा है। भारी संख्या में लोग नजर आ रहे हैं, वहीं दमकल की गाड़ियां भी नजर आ रही हैं। तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, तीन अलग अलग शहरों की तस्वीरें हैं जहां आग ने विकराल रूप धरा हुआ है। कंट्रोल रूम के माध्यम से फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई।
राजधानी लखनऊ में सीतापुर रोड स्थित नवीन गल्ला मंडी में देर रात भीषण आग लग गई। आग की तपिश से कई सिलेंडर ताबड़तोड़ धमाकों के साथ फटे। वहीं घटना में अफरा तफरी मच गई। आक्रोशित व्यापारियों ने दमकल की गाड़ियों को देर पहुंचने का आरोप लगाकर हंगामा किया है। इसके साथ ही कानपुर में भी बाबूपुरवा में देर शाम हलवाई की दुकान में सिलेंडर का पाइप निकलने से आग लग गई। देखते ही देखते आग ने बगल की कपड़ों की दुकान को चपेट में ले लिया। आग भड़कता देख आनन फानन में दुकानदारों ने बाल्टियों और पाइप से पानी लेकर आग बुझाना शुरू किया। वहीं पर कंट्रोल रूम के माध्यम से फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई, लेकिन तंग गली होने के कारण फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर नहीं पहुंची। लगातार शहरों में आग का सिलसिला देखने को मिल रहा है। आप तीन तस्वीरें देख सकते हैं। पहली तस्वीर बुलंदशहर से है, जहां आग का विकराल रूप देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरी तस्वीर कानपुर से है, भारी संख्या में लोग नजर आ रहे हैं। तीसरी तस्वीर लखनऊ से है, लगातार आग का सिलसिला जारी है। शहर शहर आग का कहर देखने को मिल रहा है। बता दें, कहीं मंडी में आग लगी है तो कहीं कपड़ों की दुकान में आग लगी है। शहर शहर आग का कहर देखने को मिल रहा है।
अरे हो गया। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता कानपुर से उपेंद्र हमसे जुड़े हैं। उपेंद्र, शहर शहर आग का कहर देखने को मिल रहा है, कानपुर में भीषण आग लगी, क्या वजह है आग लगने की, क्या कुछ पूरा मामला है?
बाबूपुरा थाना क्षेत्र के जो छेदी पहलवान चौराहा पड़ता है, इसमें तीन एक दुकान पर हलवाई दुकान पर आग लगी थी, उसके सिलेंडर के साथ से तीन दुकानों में और आग लग गई। जो आग है वो पूरी तरीके से विकराल रूप ले ली थी। उसके कहीं ना कहीं देखा जाए तो इसमें लापरवाही ये नजर आई कि जो कंजेस्टेड मार्केट थी उसके बाद भी वहाँ पर फायर ब्रिगेड की पहले से कोई सुविधा नहीं है। इससे पहले भी कई बार वहाँ मार्केटों में दुकान में लाखों रुपए का जो है नुकसान हो चुका आग के माध्यम से। फिर भी देखा जाए कहीं ना कहीं फायर ब्रिगेड की जो मार्केट बनी है, पतली गलियां थी, इस कारण फायर ब्रिगेड गाड़ी अंदर नहीं पहुंच पाई। पर देखा जाए तो लोगों सैकड़ों लोग वहाँ पहुंचे मौके पर और उन लोगों ने मार्केट के लोगों की मदद से जो है वो आग बुझाई गई है। पर देखा जाए कहीं ना कहीं एक ये एक ऐसी विडम्बना है कि इसमें जो है जो फायर ब्रिगेड लगाया जो है जो मार्केट बनी हुई है, इस मार्केट में पूरी तरह से सुविधा देनी चाहिए फायर ब्रिगेड को। देखिए ये देखा है तो कमर्शियल मार्केट
उपेंद्र, क्या आग पर पूरी तरह से काबू पा लिया गया है? क्या कुछ नुकसान हुआ है? क्या इसमें कोई हताहत भी हुआ है?
जी अगर देखा है तो उसमें हताहत तो किसी के होने की कोई सूचना नहीं आई है और देखा है नुकसान देखा है तो उसमें लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। और उसके बाद मार्केट के लोगों का आक्रोश साफ है कि इसकी सूचना पहले कई बार इससे पहले भी आग लग चुकी है मार्केट में, पर कहीं ना कहीं फायर ब्रिगेड को और पहले और जिला प्रशासन को जो व्यापार मंडल की जो कमेटी है वो पूरी तरीके से सूचना दी दे चुकी पहले भी। पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये एक बड़ी लापरवाही फायर ब्रिगेड से भी देखा जाए तो और नगर निगम की लापरवाही नजर आ रही सामने।
तो उपेंद्र, अब क्या कुछ एक्शन लिया जाएगा इस पूरे मामले पर? काफी नुकसान हुआ है।
जी अगर देखा है तो इस पर लेकर के फायर ब्रिगेड की कंप्लेन को लेकर के आज जो व्यापारी है, व्यापारी पूरी संघ जो है वो वहाँ पे व्यापार पूरा व्यापार मंडल जो है वो जा रहा है। आज कमिश्नर से बीपी डॉक्टर से मिलने जा रहा है, मुलाकात करके ज्ञापन देगा कि फायर ब्रिगेड सुविधा यहाँ पे की जाए, क्योंकि ये जो मार्केट बनी हुई है सकरी गलियों बनी हुई है। पर देखा जाए कहीं ना कहीं जो मार्केट बनी है इस मार्केट के कानपुर की जो इंडस्ट्री एरिया है इस मार्केट से बड़ा अहम रोल है, क्योंकि जो आसपास के जिले के लोग जो आते हैं थोक या फुटकर विक्रेता आते हैं वो सब इसी मार्केट में आता है। पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो व्यापारी काफी नाराज है।
जी धन्यवाद उपेंद्र तमाम जानकारियों के लिए। अब तक के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।